स्वागत है आपके अपने चैनल Prakriti gyaan में। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने एक बहुत ही बेहतरीन प्लांट्स की चर्चा करूंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल में अगर नए हैं, मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब करें और बगल में दी गई बेल आइकन की घंटी को भी प्रेस कर दें, ताकि मेरा जो आने वाला वीडियो Gardening से रिलेटिव होता है आप तक आसानी से पहुंच सके और आप भी Gardening का टिप्स सीख सकें। तो चलिए, तो दोस्तों ये मेरा देंतस है जिसे मैंने पाँच लीटर का जो तेल का बोतल रहता है उसे कटिंग करके इसमें ग्रो किया है और देखिए कितना अच्छा फ्लावरिंग कर रहा है और एक वाइट कलर का है। चलिए मैं दिखाता हूँ, ये रहा वाइट कलर और ये दूर से ही काफ़ी अट्रैक्टिव दिखता है ये वाइट कलर। और उसी के बगल में जो प्योरिट का डब्बा है वो वेस्ट हो गया था, मैंने उसमें लाइशम लगाया है, ये देख सकते हैं। और ये सिंगल प्लांट है और देखिए इसकी ग्रोथ भी अभी अच्छी ही है। और सॉइल हमेशा हर प्लांट के लिए अलग-अलग रहना चाहिए और उसे अच्छा से बनाइए। ये देखिए जेरेनियम छोटा सा प्लांट है, फ्लावरिंग काफ़ी अच्छा कर रहा है। तो चलिए वीडियो की स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं राखी बेल, जिसे हम राखी का बेल फूल भी कहते हैं। राखी का बेल इसलिए क्योंकि ये राखी शेप में फ्लावरिंग फ्लावर होते हैं, इसके एक दिन तक फ्लावर टिके रहते हैं। आप इसे गमले में लगा रहे हैं तो हमेशा ये ध्यान रखिए कि गमले की साइज़ हमेशा बड़ा रखें और उसकी जो सॉइल है वो काफ़ी रिच होनी चाहिए, मतलब उसमें ज़्यादा खाद डालिए, कोकोपीट डालिए और थोड़ी सी सैंड डालिए और गार्डन सॉइल मिलाइए, क्योंकि फ्लावरिंग बहुत ज़बरदस्त करता है और इस वजह से इसे खाद की ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। और हमेशा ऐसी जगह लगाएं जहां उसकी लरंग आसानी से चढ़ सके। और अगर आपके पास ज़मीन का कोई भाग खाली है तो वहाँ लगा दीजिए, क्योंकि ये ज़मीन में काफ़ी ज़्यादा फ्लावरिंग करता है और काफ़ी अच्छा बढ़ता है। और ज़मीन में अगर लगाया है तो ये आपका जनवरी फरवरी से फ्लावरिंग शुरू करेगा और करीबन करीबन अक्टूबर नवंबर तक ये फ्लावरिंग करते रहता है। और गमले में केवल एक या दो महीना ये फ्लावरिंग करता है एज ए गर्मी में, उसके बाद ये फ्लावरिंग बंद कर देता है। क्यों? क्योंकि उसमें खाद पानी की बहुत कमी हो जाती है। तो दोस्तों इस तरह से इसे कुछ सहारा दे के लगाइए। और देखिए ये एक साल पुराना मेरा प्लांट है, मैंने ज़मीन में लगाया है। और फर्टिलाइज़र में लिक्विड में मैं हमेशा इसमें सप्ताह सप्ताह मस्टर्ड केक का लिक्विड फर्टिलाइज़र डाल देता हूँ। और ये कई कलर में पाए जाते हैं, पर्पल, बैंगनी, रेड, और काफ़ी सुंदर दिखता है ये फ्लावर देखिए। और जैसी ही इसकी सुबह की सूरज की किरणें पड़ती है ये अपने फूल खोल देते हैं, पंखुड़ी खोल देते हैं। तो वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में।